नमस्कार जैहिन दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे DLN एक्जाम 2022 लेटेस्ट अप्डेट के बारे में तो आज हमारी तारीक हो चुकिए 24 अप्डेल 2022 की बड़ी अप्डेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की breaking news PNP लेटेस्ट अप्डेट को हम इस वीडियो में discuss करेंगे DLN scholarship का status पूरी अप्डेट को देखेंगे एक और बड़ी अप्डेट आपके सामें रख दे DLN BTC की परिच्छा के संबंद में एक विध्यप्ति को जारी किया गया है इस विध्यप्ति की पूरी अप्डेट को हम इस वीडियो में देखेंगे और दोस्तों 1st semester का जो हमारा paper होगा इसको लेकर काफी जादा confusion है उसको भी हम इस वीडियो में दूर करेंगे confusion क्या है कि अभी तक examination form भरा नहीं गया है पेपर समय से हो पाएगा नहीं हो पाएगा लेकिन देखें जो PNP की तरफ से official विध्यप्ति को जारी किया गया है देखें डियलेट BTC procedure के विबिन समिष्टरों की परिच्छा वर्स 2022 दिनांग 25-4-2022 से लेके 11-5-2022 तक आयोजीत की जा रही है तो आप यहापर देख सकते हैं 11 माई तक और आपको दोस्तों बता दें 11 माई को जो पेपर खतम होगा वो डियलेट परथम समिष्टर का ही खतम होगा ठीक है न? तो आप समझ सकते हैं कि हमारा जो परथम समिष्टर का एक जायम वह समय से कराया जाएगा उक्त परिच्छा में समलित होने वाले समस्त परिच्छार्थियों को सूचित किया जाता है कि DLED BTC की समेश्टा परिच्छावा में समलित होने वाले परिच्छार्थियों को प्रोवेश्पत्र में अंकित परिच्छा केंदर पर परिच्छा प्रारंब होने के निर्धारे समय से 20 मिनट पूर्व तक प्रोवेश की अनुमती होगा उक्त समय को प्रांथ परिच्छा केंदर में प्रोवेश की अनुमती नहीं होगी यहाँ पर एक बात साब साब क्लियर कर दिया गया है कि भाईया पेपर सुरू होने के पहले 20 मिनट पहले आपको इंटरी ले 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 नहीं अंदर ठीक है जैसे समझ सकते हैं आप लोग कि अगर हमारा दो तीज समिश्टा का जो पहला पेपर होगा वर्तमान भारती समा जेवं प्रारंबिक सिच्छा का यह पेपर होगा सुबह 10 बजे से 12 बजे तक तो मतलब आपको हर आलत पे सुबह 9 बच कर 40 मिनट तक ठीक है परिशा के अंदर के अंदर चले जाना है तो यह दोस्त तो बड़ी भात यह को जरह आप लोग ध्यान में रखियेगा नहीं तो देखे क अभी कभी कुछ सेंटर पर दिक्कत हो जाती यूपीटेट का पेपर हुआ था वहा पर भी कुछ नोटेस को जारी किया गया था जहां पर 30 मिनट पहले मतलब आपको इंट्री लेनी थी काफी पच्चे नहीं लिया कुछ जगे दे के दिक्कत नहीं किया गया लेकिन कुछ परिच्छा केंद्रों पर दिक्कत कर दी जाती है। इसलिए बैतर यही होगा कि आप लोग समय से परिच्छा केंद्र पर पहुचिएगा, नई तो फिर बाद में दिक्कत होती है तो प्राब्लम होगी। ठीक है न? यह दोस्तों पूरा मामला है। बाकी तरती है प्रत्न पत पर में, जो बिचये मतलब लगाता है विज्ञान का भी पेपर देंगे गड़ित का भी देंगे, तो उनको विज्ञान का जो बच्छे पेपर देंगे, तो उसके बाद आप classroom छोड़कर बाहर नहीं जा सकते है। आप उसी classroom में बैटे रहेंगे, उसके बाद तुरन तुर जो फार्मूला होता ना कभी कभी ध्यान से उतर जाता है तो उसके लिए आपको फैयदा मिलेगा इस नोटिस में देखे साफ साफ लिखाता कि जिन प्रस्न पत्रों के मध्य अंतराल 30 मिनट का हैं उनके परिचारती को प्रस्न पाली की परिच्छा समाप्त होने पर केंद्र से बाहर जाने की अनुमती नहीं होगी ऐसे परिच्छारती अपने परिच्छा कच्छ और इस्थान पर ही बैटे रहेंगे इसमें यह भी लिखा है कि आप अपना इस थान में नहीं छोड़ सकते कि पता चले आप अपनी सीड छोड़ कर अपने दोस्त के पास जाकर बैट कर लेकिन करिएगा दिक्कत होती नहीं क्योंकि पेपर आपका 11 बजे से तो नहीं इस बार इस बार देखें जो परिच्छा की बड़ी कुछ कबरी निकल कर आई उत्तरा कंड के सिच्छा मित्रों के लिए क्योंकि इनका जो मान दे 5,000 पे बढ़ा दिया गया है अपडेट 13 दून से है सरकार ने प्रदेश के दूर दराज के स्कूलों में कारेरत ठीक है सिच्छा मित्रों का मान दे 15,000 से बढ़ा कर 20,000 पे कर दिया है अपर सच्छी हूँ दिप्ति सिंग के ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि विभाग के प्रस्ताव पर सासन में विचार के बाद राजकी प्रात्मिक विद्यालियों में सिच्छा मित्रों का नियत मांदे 20,000 पर कर दिया गया है राज़की प्रात्मिक विद्यालों में 600 से अधिक सिच्छा के जो मांदे बढ़ाने की मांग कर रहे थे तो सोच सकते हैं दोस्तों और UP में बया इनकी संक्या तो लाकों में लेकिन यहाँ पर सेलरी ने बढ़ रहे है 11,000 पर सेलरी दोस्तों लगबग इस सिच्छा मित्रों की है और यहाँ पर भी उमीद है कि जलते जलत 20,000 तक सेलरी पहुचेगे अब दोस्तों वीडियो के अंत में कुछ और बड़ी बाते देखेंगे इसी क्रम में दोस्तों हमारा पेपर कराया जाएगा बाकी देखें स्कूटनी का रिजल्ट कमेंट बॉक्स में दोस्तों लिंक दिया गया देखें चतूर तर समेश्टा पेपर होने से पहले अगर स्कूटनी की रिजल्ट आ जाए तो बहतर होगा ताकि बच्चों को clear हो जाए कि भाईया हमारा नम्मर बढ़ गया हमें पेपर देना है कि नहीं और उसी से आपसे बच्चे तैयारी करें लेकिन स्कूटनी रिजल्ट में बड़ी लेट लतीफी आपर देखने को मिली और एक बड़ी लापरवाई भी हम कह सकते हैं छात्रों के साथ किया गया देखी हुआ क्या नो जो हमारा प्रथम 23-30 समस्टर का पेपर पहले हो गया था ठीक है तो उसका दोस्त स्कूटनी की रिजल्ट समय से आगया लेकिन 24 समस्टर वाली दिक्कते हैं आपर सामने आई उसके बाद दोस्त बात करेंगे DLAD स्कॉलर्ट सिप का स्टेटस अगर अभी तक आपने अपना स्कॉलर्ट सिप का स्टेटस चेक नहीं किया कि क्या स्टेटस है पैसा आया कि नहीं आया तो उसको एक बार आप लोग देख लिजेगा ठीक है तो बढ़िया रहेगा उसके बाद यूपीटेट रिजल्ट का डारेक्ट लिंक जी या दोस्त यूपीटेट रिजल्ट को भी लगातार आपको चेक करते रहना है बाकि देखे जो भी अपडेट आएगी कोई भी खबर देखे आपसे छूटे एक नहीं सी यूट्यूब चैनल पर ठीक है न तो लगाता ओन उतावरे से आप फेल हो सकते हैं या तो आप टेट में फेल हो सकते हैं या तो आप डल में तो जितने बच्चे फेल चात्र हैं तो आप अपना टेट क्लियर कर लीजिये डल अक्लेर नहींकर mark देगा जब आप सभी विस्यों में पास आणिए तभी आपको मौका रही है नई तो फिर देखे बार में दिक्कत होती है न तो ये अपडेट हो गई ठीक है तो यूपीटेट रिजल्ट से लेकर नई सिच्छक भढ़ती फेल चात्रों के लिए बड़ी खबर तो हर एक अपडेट को दोस्तों ऐसे ही हमनों कवर करते रहेंगे कोई भी खबर 10 बजे से 12 बजे तक देंगे अब तयारी कैसे करनी है क्या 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 मामला इसको भी जराम समझेंगे नहीं तो फिर देखे समय निकल जाएगा फिर बार में दिक्कत होगी अब दोस्तों कल हमारा पेपर सुबह 10 से 12 बजे तक है ठीक है बाकि जो भी अपडेट आगी सबसे बिटर होता है अब बुक से जितना पढ़ना होगा आपने पढ़ लिया होगा लेकिन अंतिम समय में स्रीच देखिए ठीक है कोई भी मतलब छोड़िए कि मत पार्ट की लगुत्री का छोड़ दिये अति लगुत्री के या बहु विकल्पी का तो लगुत्री तो आपको दोस्तो कॉपी भरने तो कुछ नहीं होगा बिलकुल आप टू दा पॉइंट आंसर देंगे अगर आपको आता है नहीं आता तब तो कुछ भी आप बना कर लिख सकते हैं ठीक है अगर कोई कोशन एक नमर का है तो आपको उतना ही लिखना है कि आपको नमर पूरा मिले यह दोस्तो कोशन आजान तो पूछा कि आप पूरी एक पेज बढ़ दे नमर आपको एक ही मिलेगा सामय की बरबादी मत करिएगा टाइम मैनेजमेंट बहुत ही जरूरी है इस पेसली मैत में जरा ध्यान रखिएगा गडित में 25 नमर का पेपर होगा 5 विकलपी कोशन 5 मिनिट लगेगा 6 कोशन अतिलग उतरी के एक अतिलग उतरी का कोशन करने में maximum 2 मिन डखता है और याद रखिए जो प्रस्न आपको पहले आए उनी प्रस्न को पहले करना है माले दे लगुतरी का दोस्तो कोई कोशन 12 नमर वह आपको आ रहा है तो पहले आप 12 कोशन कर लेंगे जैस फिर 12 में पहुचेंगे, यह गलती बिल्कुल मत करिएगा, जो प्रतना पहले आया, उसका अंतर भी आपको पहले करना है, ठीक है, यह पास होने का सबसे आसान तरीका है, काफी बच्ची यह गलती करते हैं, लाज्ट टाइम में फिर आपके दिमाग से उतर जाता है, क्योंकि कुछ कटिन कोशन जब आप स्वालो करते हैं नहीं होता है, फिर आपको लगता है कि आरा आता हुआ कोशन भी लगगा आप भूल गए, इस बात को ध्यान रखिएगा, फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, पेपर क्ली, all the best, have a nice day.